तो आप लोगों को सागते मेरे और एक नए वीडियो में तो प्रेंट्स में पहले ही बोल देती हूँ आप अगर मेरे चैनल में नहीं हो तो प्लीज लाइक कॉमें शेयर करना और सब्सक्राइब दरूर करना और जो साइड में बेल आइकन है तो इसको प्लिक कर देना तो मेरा जो वीडियो आएगा वो आपके नोटिफिकेशन में चला जाएगा तो अभी मैं लड़की को पिला रही हूँ दूद और आज थोड़ा लेटी हो गया है मैं सुबे से कुछ शूर्प नहीं कर पाई तो अभी से मैं स्टार्ट की हूँ तो अभी लड़की को दूद किलाओंगी और इसके बाद बनाएंगे खाना इसमें अभी आ गई हूँ किचन में और अभी बनाना है खाना क्योंकि टाइम बहुत हो गया है तो चलिए आज तो मैं जो बनाऊंगी वो आप लोगों के शाथ सेयार करूंगी तो चलिए देखते क्या का बना है और मैं बनाती हूँ और आप लोग देखते रहे है तो चलिए अभी बन गाए मेरा डाल क्योंकि मैं जब लड़की को दूद पिला रही थी उससे पहले में खोल दी और मेर्च डाल के इसको बॉल करने के लिए छोड दी थी और अभी बॉल हो गया है और अभी मैं इसमें लगांगी तर्का और यह मसूर की डाल है हम लोग जादा मुसूर की डाल खाते है तो चलिए इसमें तर्का esti और हम बनाएंगे पयाच का तरका वाला डाल मुसूर डाल के साथ पयाच का तरका बहुत अच्छा लगता है तो सिर में पयाच का तरका ही डालूंगी पहले में डालूंगी सरसो का तेल और शाल्चों का तेल गरम होने के बाद जालूंगी तेज तक का और उसकी बाद जालूंगे शुची मिल्की के तेज कतर सुखी मिल्की के थोड़ा फ्राइ कर लेंगे और इसके बाद इसमें डालेंगे जीरा जीरा को भी थोड़ा फ्राइ होने देंगे और देखो इस चटकना भी शुरू कर दिया है और इसमें डाल देंगे प्यास प्यास को थोड़ा कम कर देंगे प्यास को थोड़ा कम कर देंगे तबी में इसमें डाल जालोगी और सिंखिल साही रेसीपी ये डाल का हम लोग रोजी खाते है डाल और ये आप प्याद ना दालो फिर ये जीरा डाल के भी बना सकते हो तो भी अस्ट लगता है और मैंने गैस को फोड़ा कम कर दिया है बनाना एक कराई साइट से जलने लगता है देरे देरे फ्राइ होने दो फिर इसमें ब्राउन कलर आ जाएगा स्टीं आ जाएगा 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 कर दोगी तो आपा जाएगा अपित व्राग्या स्टीं आप शेड़ा कर दूदे आपा ये बनाफ प्राइगा तो थे जाएगा बनाराएगा अगर प्याज अच्छी तरह से नाब भूने ना तो अच्छा नहीं लगता है, इसी वज़े से प्याज को अच्छे से बूनना पड़ता है, इसमें जब ब्राउन कलर आजाए या ना तो उसके बाद ये डाल का टेस्ट भी अच्छा आता है इसके बदो ऐसे ये 2-3 मिनिट तक इसको फ्राइ कर लूँगी और ये डाल के बाद और एक रेसिपी मैं आज लोगों के साथ शेयर करूँगी, वो है पपाया की रेसिपी, सिंपल सा रेसिपी है तो मैं सोटी चलो, आज तो सुबे से कुछ विडियो शूट नहीं कर पाई, तो आप लोगों के साथ आज ये खाना बनाने वाला रेसिपी शेयर करती हूँ कुछ खास नहीं है, सिंपल सा ही रेसिपी है, तो फिर भी मैं सोटी चलो, आप लोगों को दिखाती हूँ आप लोगों को अच्छा लगा तो फिर घर में त्राई करना और मुझे बताना तो देखो इसमें अभी color आगया है और हभी मैं इसमें डाल डाल दूँगी थोड़ा-थोड़ा कर गये कि ये ना बहुत इससाद इसमें लगता है जब बालता है, तो फोड़ा-थोड़ा कर जाले पहले दाल दे, अभी सब बाल दूगी बीरे दुए अभी जैस को तेज कर दूंगी और अभी जब डाल में उबाल आ जाएगा फिर इसमें डाल दूंगी धनिया पत्ता डाल में डाल के डाल उतर दूंगी कर दूंगी तो चलिए अभी डाल में ऊबार ला गया और अब इसमें डाल दूंगी द्धनिया-पत्था डालने के बाद ही डालकों में बंद कर दूंगी जियास क्योंकि द्धनिया-पत्त डालने के बाद जादा इसको उबारना नहीं चाहिए क्योंकि जो धनियापत्ता का टेस्ट होता है वो सारा चला जाता है तो चलिए बन गया है मेरा डाल और इसको अभी में कड़ाई में ही रखूंगी क्योंकि यह जब खाते हैं न हम में थोड़ा मुझे थोड़ा गरम-गरम खाने का शौक है तो तब इसको में फिर से गरम करके खाऊंगी क्योंकि खाने में अभी थोड़ा टाइम हजबें आएंगे फिर खाएंगे तो चलिए अभी बनाएंगे पपाया की सबजी तो मैंने पपाया की सबजी के लिए कड़ाई चड़ा दी है और कड़ाई पे डाल देंगे सरसो का तेल क्योंकि सरसो का तेल से खाने का टेस्ट भी अच्छा आता है तो सरसो का तेल डालने के बाद इसमें जाएगा तेच पत्ता और सूखी मिर्ची और जीरा पहले उसको थोड़ा सा फ्राई करके उतार लेंगे क्योंकि ओ ही है मेरा मसाला दूसरा कोई मसाला याड नहीं होगा जो तरके के टाइम डालेंगे ओ है बाद बाकी ये जो तेच पत्ता, सूखी मिर्ची और जीरा को तेल में भून के उठा लेंगे और इसका मसाला पेचट करके लास्ट में डालेंगे तो मैं इसको पहले यह से भून के उठा लूँगी और कडाई थोड़ा जादा गरम हो गया था इसलिए मैंने गएस थोड़ा बंद के दिया था तो इसके उतार लूँगी फिर इसमें अलग से तरका डालूँगी तो अभी मैं तरका डालूँगी और तरके के लिए वो ही जाएगा तेजपत्ता, सुखी मिर्ची और क्या बोलते हैं इसको साबुत जीरा और हमारे बेंगोल के साइट मिलता है एक मसाला सुखा मसाला ओ है राधुनी ओडालेंगे क्योंकि यह राधुनी डालने से खाने में टेस्ट आता है हमारे उधर यह मसाला मिलता है तो इसके बाद में डाल दूँगी इसमें ओँ है जिसको बोलते हैं डाल का बोरी में घर से लाई थी और डाल का पेजड बना के उसको दूब में सुखाना पड़ता है हमारे उदर खरीदने में मिल जाता है तो मैं खरीद के लाई हूँ और ये भी क्या है ना आप कुछ भी अलग चीज डालो ना सबजी में सब चीज का एक अलग-अलग टेस्ट रहता है तो ये डालने से भी खाने में टेस्ट बनता है तो मैं इसको अलग से के साथ फ्राई करके फिर इसके अंदर पपया और पपया के साथ मैंने काटा था आलू और डाल देंगे बस यही है और कुछ नहीं और इसके बाद नमक खल्दी और मिर्ची डाल के बस लास्ट में मसाला डालना है और यह सबजी बन जाएगी तो चलिए आप लोग देखते र कि अट्वार बन जाएगी तो चलिए दो हम जाएगी तो चलिए वागी तो चलिए आप लोगग भी तो चलिए अटाएगी तो चलिएक वाग झाल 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 तो मैं अभी खाना लेके चली आई हूँ क्योंकि मैं खाना बनाने से पहले नहा ली थी तो खाना बनाने के बाद तुरंत लड़की को खिलाई उसके पापा आए वो भी खा लिये और अभी में खाऊंगी खाना तो सोची के अकेली खाऊंगी तो आप लोगों के साथ थोड़ा बैट के बात करती और खा लेती हूँ कि तो आज मेरे खाने में आपने देलायी सुप्जी था चावल है और पपाया की सब्जी है डाल है ऑर यह मिक्स जो मिक्स जो अचार होते ऊथ 60 ओ तो चलिए खा लेते हैं और आप लोग आीए खासा लीजी मेरे साथ तो चलिये खाते हैं पापड़ना बहुत टेस्टी होता है मुझे ये पापड़ बहुत अच्छा लगता है मेजो जी चलो आज आप लोगों के साथ मेरा खाना भी शेयर करती हो मुझे खापड़ना बहुत अच्छा लोगता है अगर झाल कि थोड़ा सा अचार ले लूँगी क्योंकि डाल के साथ ना अचार अच्छा लगता है और ये मिक्स अचार है ना तो वाट भी अच्छा लगता है तो चलिए मैं खाना खतम करती हूँ और आप लोगों से मिल दियू खाना खने के बाब है और एक बाद पापया की सब्जी आप घर पे एक बाद ऐसे बना के देखना कैसे लगता है तो मैं आगी हूँ खाना खाके और देखो आके सो भी गई और इदर मेरी लड़की भी सो रही है तो मैं अभी लड़की के साथ थोड़ा सोऊंगी रेस्ट करूंगी फिर उसके बाद तो शाम हो जाएगी तो चलिए वीडियो को और जादा ना बढ़ाके आज यही पर ही एंड करते है तो आपको अगर यह मेरा वीडियो अच्छा लगए तो प्लीज लाइक कॉमेंट शेयर करना और सब्सक्राइब जरूर करना प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में आज के लिए बाई बाई